मंदोदरी, आखिर दिल्ली पुलिस चाहती क्या है? किसी की आरटीपीसीआर बनवा रही है और किसी पे आरटीपीसीआर नहीं है तो उसको बाहर निकाल दे रही है। Hello everybody, this is Mahi और आज बात करेंगे, सबसे पहले आपको सबको पता है कि आज कौन सा डे है। आज डे है थ्री। कौन सा डे है? डे नंबर थ्री और हमारा Physical कंटिन्यू है, दिल्ली पुलिस का कांस्टेबल का Physical. हम हमेशा दो चीज़ कवर करते हैं अपने कंटेंट में, हम ज़्यादा फर्जीबारी की बात करते नहीं हैं। आप सब लोग इस बात से अवेयर हैं मेरे बारे में कि हम क्या करेंगे। एक तो सबसे पहले बात करते हैं डेली के सिलेक्शन की कि सिलेक्शन कितना हो रहा है। दूसरी चीज़ हम बात करते हैं एक कोई भी न्यू अपडेट कि कौन सी सर आज क्या सीखने को मिला Physical से, कोई नई अपडेट है क्या जो आगे वाले स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल होगी या आगे वालों के लिए फ़ायदेमंद है। बस ये दो चीज़ हम कवर करते हैं and other things will comprise automatically, सारी चीज़ें अपने आप इनमें इंक्लूड हो जाती हैं। तो चलो अब बात कर लेते हैं। देखो साथियों, सिलेक्शन पे तो हम बात कर ही लेंगे, वो तो हो ही रहे हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं न्यू अपडेट्स क्या क्या है। तो न्यू अपडेट्स पे मैं आपको बता देता हूँ बात, ठीक है। चलो आ जाओ न्यू अपडेट्स पे। देखो जरा एक बार, आ, वही पहले तो यही लिख लो डायरेक्ट डे थ्री और Physical चल रहा है। अब इसके बारे में हम बात करेंगे आज अपडेट पे, क्या अपडेट मिली है सर, क्या हमारे सीखने के लिए आज है, वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले एक काम करना है, अपडेट से पहले एक चीज़ बता दूँ साथियों, सबसे पहले तो आपको इसको सब्सक्राइब करना है चैनल को। सब्सक्राइब करने के जस्ट बाद ये यहीं पे काम खत्म नहीं होता, इस बटन पे नीचे आपको डिस्क्रिप्शन खोल के टेलीग्राम में जाना है या टेलीग्राम ज्वाइन किया करो। वहाँ पे क्या होता है कि आप जाते हो, आपकी कोई क्वेरी है पर्सनल, अब हो सकता है आपने कमेंट करके छोड़ दिया, उसको कोई देख ही नहीं रहा है क्योंकि लोग ज़्यादातर आंसर देते नहीं है, मैं तो फिर भी दे देता हूँ। तो कमेंट की बजाय आप टेलीग्राम में जाएं, वहाँ पे मैंने चैट बॉक्स ओपन किया हुआ है, वहाँ पे अपना क्वेश्चन लिखें। एक तो साथ वाले बच्चे जो हमारे ग्रुप में हैं वो बहुत सेलेक्ट हुए हैं, बहुत सारे बच्चे वही आंसर दे देंगे। अगर वो नहीं देते हैं तो मैं वहाँ पर ओरली सबके आंसर देता हूँ। तो आप जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लें और इसको सब्सक्राइब कर लें। अब बात करते हैं अपडेट की। अपडेट आई है एक्चुअली लॉन्ग जंप के लिए, सारे बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, देख लो एक बार। लॉन्ग जंप के लिए अपडेट आई है। क्या अपडेट है कि सर जो स्टेप बोर्ड है, स्टेप बोर्ड वो जो हमारे एक फट्टा सा रखा रहता है लकड़ी का, किसके बीच में, वो जो हमारी लॉन्ग जंप होती है, ये वाला जो ट्रैक होता है, यहाँ पे कूदने की जगह पे एक एक बॉक्स सा रख देते हैं, उससे आपको छलांग लेनी होती है, ठीक है। देखो यहाँ अलग से समझाता हूँ आपको, देखो यहाँ पूरा फिगर बना के समझाता हूँ, समझाता हूँ आपको अच्छे से। ये हमारा ट्रैक है और ये है हमारा लॉन्ग जंप का एरिया। अब यहाँ पे मान लो गर्ल्स की है टेन और यहाँ पे बॉयज़ की है फोर्टीन, समझ गए। अब देखो आप कि आप यहाँ से भाग के गए तो यहाँ पे एक बोर्ड सा रख देते हैं, वो जहाँ से आपको जंप लेनी है। अब एक चीज़ और समझ लो साथ ही साथ कि ये बोर्ड किस किस में अवेलेबल है। ये wazirabad में अवेलेबल है साथियों, wazirabad में, और ये अवेलेबल है आपके झड़ौदा कला में, झड़ौदा कला ग्राउंड में। ये NPL में अवेलेबल नहीं है अभी, ध्यान रखना। NPL ground में जो Kingsway वाला है अपना, उसमें ये अवेलेबल नहीं है गर्ल्स के लिए, जहाँ पे गर्ल्स के Physical चल रहे हैं। तो अगर किसी गर्ल का यहाँ पे Physical है wazirabad या, या झड़ौदा कला में, तो उनको ये स्टेप बोर्ड मिल सकता है। इससे थोड़ा सा फायदा होता है साथियों, हमारा दो फायदे होते हैं इससे। एक तो हंड्रेड परसेंट क्या होता है, आपका फाउल होने का चांस घट जाता है, डिक्रीज हो जाता है।
समझ गए? दूसरी चीज़ क्या है कि आपकी जो जंप है वो अगर यहाँ जा रही है तो यहाँ की बजाय यहाँ चली जाएगी, मतलब थोड़ा सा डिस्टेंस में आपके फ़र्क इसमें रहता है। तो ये उनके लिए फ़ायदा है जिनके लिए स्टेप बोर्ड लगा हुआ है साथियों। क्यों? अब एक नुकसान बता देता हूँ आपको चूने वाली लाइन का। जो चूने पर, जो चूने के वाली लाइन है जिससे हम ऐसे करके वो लेते हैं जंप, वहाँ पे क्या अगर आपका थंब भी आ गया इस लाइन पे तो साथियों, तो थंब आने की वजह से आपको फाउल हो जाएगा। क्यों फाउल हो जाएगा? फिर आप यहाँ कितना भी लंबा कूद जाओ कोई मतलब नहीं है उसका। अब वो क्या कहते हैं कि देखो जो दिल्ली पुलिस वाले किस टाइप में कॉपरेट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये जो जहाँ से उछलने वाली लाइन है, ये जो चूने की लाइन बनी हुई है या स्टेप बोर्ड बना हुआ है, तो उछलने वाली जो जगह है जंप लेने वाली, वहाँ पर कैमरा सेट है, यानी वहाँ फाउल नहीं होना चाहिए। अगर वहाँ से आप ठीक कूदे तो इधर अगर आप point two point one centimetre less कूद गए, थोड़ा कम पीछे कूद गए, तो यहाँ पे जो उन्होंने रिबन रखा हुआ है, ये कपड़े वाला रिबन, जहाँ से आगे आपको कूदना है, वो क्या कहते हैं, जैसे ही आते हैं वो कहते हैं माइन्यूट सा डिफरेंस है, तो वो उसको रिबन को पीछे करके उसको एडजस्ट कर लेते हैं, बच्चे को सेलेक्ट करवा देते हैं। समझ गए? तो इसमें आपका दोनों का खेल है साथियों, आपकी किस्मत का भी खेल है इसमें। थोड़ी सी किस्मत साथ देती है तो आपका सारे काम हो जाते हैं। तो इसलिए आपको क्या करना है कि यहाँ से अच्छे से कूदना है। यहाँ पे अगर पॉइंट में कुछ चीज़ें कम भी रहेगी तो हो सकता है आपकी किस्मत अच्छी हो तो वो ले जाएं, लेकिन फाउल आप बिल्कुल ना करें। कुछ स्टूडेंट इतने अच्छे थे कि उनकी रेस बहुत बेहतरीन आई, जैसे पाँच पंद्रह में रेस कर दी किसी बच्चे ने, तो पाँच पंद्रह पाँच बीस में किसी ने रेस करी है तो उनको तीन की जगह चार चांस भी दिए हैं साथियों, लॉन्ग जंप हाई जंप में तीन की जगह चार चांस भी दिए हैं, ठीक है। तो ये भी एक नई अपडेट थी। अब बात करते हैं हम कट उस पर जो सिलेक्शन है, ठीक है। ये तो अपडेट हो गई, अगर कोई और अपडेट आएगी नहीं तो उसके बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। एक अपडेट और है, चलो उसको भी बता देता हूँ। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं, कहते हैं सर रनिंग जब हम कर रहे हैं तो रनिंग के बाद हमको कितना टाइम मिलेगा लॉन्ग जंप हाई जंप करने के लिए, और क्या चीज़ पहले होगी, लॉन्ग होगी हाई होगी। देखो रनिंग के बाद होती है लॉन्ग जंप, सबसे पहले बात सुन लो। और लॉन्ग जंप और रनिंग के बीच में आपको आराम से 20 मिनट का टाइम मिलेगा साथियों, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अपने आप आराम से अपनी जो सांस चढ़ी है उसको उतार लो, रिलैक्स कर लो। 20 मिनट के बाद आपको, क्यों? क्योंकि जो रनिंग होती है ना तो चिप को जो कंप्यूटराइज तरीके से वो करते हैं, चेक करते हैं, उसमें टाइम लगता है। उसमें टाइम लगते ही जैसे आपका रिजल्ट आएगा, आपकी रेस की टाइमिंग बताई जाएगी, उसमें आराम से बीस मिनट में आपका नंबर आएगा, ठीक है। तो बिल्कुल रिलैक्स रहना है, बीस मिनट आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। अब एक चीज़ और बता दूं कि टेंथ, ट्वेल्थ, डीएल, डोमिसाइल और कास्ट, ये मेन चीज़ें हैं आरटीपीसीआर के बाद और एडमिट कार्ड के बाद। ये आपकी चेक होंगी कहाँ पे, IT cell में। IT cell में आपकी चेक होंगी, उसके बाद आपको स्लिप मिल जाएगी। देखो स्लिप मैं दिखा दूंगा आपको कैसी स्लिप मिलती है Physical क्वालिफाई होने के बाद, ये स्लिप। और उसके बाद IT cell में आपकी ये चीज़ें चेक होंगी, अगर ये सही है तो बस ठीक है। एक सबसे बड़ी बिग अपडेट, ये बहुत बड़ी बिग अपडेट है और वो है ईडब्ल्यूएस के लिए साथियों। ये बिल्कुल ऑथेंटिक और बहुत तगड़ी अपडेट है, बता देता हूँ आपको। ईडब्ल्यूएस में अगर आपने Physical से पाँच दिन पहले का भी बनवा के ले गए हैं, पाँच दिन पहले का, तो भी आपका Physical होगा, आपका वो जो सर्टिफिकेट है वो कंसीडर किया जाएगा। मतलब जस्ट बिफोर फाइव डेज और टेन डेज भी आपका अगर सर्टिफिकेट बनाए ईडब्ल्यूएस का तो वो मान्य होगा, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। समझ गए ईडब्ल्यूएस वाले? अब नीचे मत पूछना सर आप ईडब्ल्यूएस की ही बात कर रहे हैं, हाँ भाई ईडब्ल्यूएस की ही बात कर रहा हूँ, ठीक है।
अब आ जाओ, ये अपडेट हो गई आपकी। और चिप वगैरह का मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, चिप वगैरह में सिर्फ सिक्स मिनट का टाइम है साथियों, ओनली सिक्स मिनट। अगर सिक्स पॉइंट जीरो बन भी जाएगा तो बाहर जाएंगे। ग्राउंड के बारे में लोगों को कंफ्यूजन है, सर ग्राउंड मुझे ऐसा लग रहा था बड़ा है, नहीं भाई तुझे लग रहा है क्योंकि तेरे पे भागा नहीं गया। चार सौ मीटर का ही ग्राउंड है एकदम, ये बिल्कुल ऑफिशियली मेजर्ड ग्राउंड है, समझ गए। और बताओ क्या है, फिर वहां पे आपकी हाइट चेस्ट वेट भी मेजर होगा, ध्यान रखना, ये Physical होने के बाद, रनिंग वगैरह होने के बाद। अब समझ गए। अब ये तो थी आज की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अब मैं सोच रहा हूँ साथियों ये वीडियो बड़ा हो जाएगा, फिर अच्छा नहीं लगेगा आपको, तो मैं दूसरे वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, कितने एब्सेंट हुए हैं, कितने क्वालिफाई हुए हैं और कितने डिसक्वालीफाई हुए हैं। इस चीज़ को मैं आपको अभी बता दूंगा, लेकिन दूसरे वीडियो में इतना ही बड़ा, ज़्यादा बड़ा वीडियो ठीक नहीं लगता है, समझ गए। चलो thank you, thank you very much.